Hello friends, welcome to my YouTube channel में आपका स्वागत है गाइस। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो आजकल अपडेट आपको मैं ब्लॉग से रिलेटेड अपडेट देती थी, ब्लॉग डेली का देती थी, बट ब्लॉग ने देने के वजह क्या है, हमारे परिवार में, हमारे घर में विवाद फैला हो, क्योंकि मेरे हस्बैंड अब मम्मी पापा को अकेले हैं, इसीलिए मेरे परिवार में काफ़ी लोग तंग कर रखे हैं। अंदर से कई लोग एकजुट हैं, बाहर से दो लोग उभरे हुए हैं। इसके अलावा और जो लोग, दो लोग का नाम हम एक्सप्रेस कर रहे हैं, फोटो बार बार दिखा रहे हैं, अभी स्क्रीन पे दिखाएंगे, क्योंकि उन्हीं लोग से मेरा विवाद है। विवाद फैलाने का रीजन वही है, जड़ है। और उन लोगों के बाद हमारे समाज से जो लोग उभर करके सामने आएंगे उनको भी एक्सप्रेस करेंगे, उन्हें भी दिखाएंगे मीडिया में। ये मीडिया में मेरे जैसे आपकी वाइफ आप लोग की टीचर हैं, आप लोग टीचर हैं, ये ऑलवेज तो मेरे हस्बैंड भी टीचर हैं, मेरे पापा भी टीचर से रिटायरमेंट है, कोई प्राउड नहीं है। बट मैं एक घर में बहू हूँ, बैठी हूँ, but I am ten channels, मेरे पास दस चैनल है। मैं एक यूट्यूबर हूँ, न कि एक हाउस वाइफ हूँ, ठीक है। तो अब कोर्स कोई बात नहीं है। तो मैं बता दूं कि मैं अभी अपने एक ही चैनल पे वीडियो अपलोड कर रही हूँ, सारे चैनलों पे वीडियो वायरल कर सकती हूँ, जो कि मेरे गुप्त और कई सारे चैनल यूट्यूब पर चलते हैं। बता दें कि ये जो विवाद चल रहा है कभी शांत अब होगा नहीं, कोई कोशिश कर ले, क्योंकि गलत चीज़ के लिए किसी एक इंसान को दबा के रखना कोई बहुत बड़ी गद्दारी और बहुत बड़ा पाप होता है। अब देखें, अभी जो हमने बीच में जो वीडियो बना के दिखाए थे, ये बड़े पा हैं, ये भैया हैं, क्या कह रहे थे बीच में जब ये अपने मौके पे जब देखने गए कि पुलिया जहाँ पर पड़ी थी, तो ये क्या कह रहे हैं कि तुमको हम जो है पहले ऊंचा चलाएं, दोनों लोग आपस में लड़ाई किए, ठीक है। जब ये ऊंचा चला रहे हैं, मार रहे हैं, तो सामने वाला ये, ये क्यों नहीं मारेंगे, तो दोनों लोग बराबरी कर लिए। फिर बाद में इन्होंने क्या कहे कि तुमको ऊपर भेज देंगे, खन के काट के गाड़ देंगे, मर्डर की केस, ये मतलब बहुत कुछ कह रहे थे। इसके बाद इतना कुछ करने के बाद हमारे ज़मीन में इन्होंने पुलिया डाला, बेईमानी किए ये लोग। दूसरी गलती, बिना पूछे जाचे मतलब वो वहाँ पर कब्जा किए। दूसरी गलती इनकी है कि ऑटोमेटिक वो अपना मौका देखने जा रहे हैं, विद्यालय से आए, मौका देखने गए तो ये तुरंत मारपीट शुरू किए, ठीक है। तीसरी गलती, इन्होंने पहले हाथ उठाए और ऊपर से फिर तीसरी गलती क्या की है कि जाना चाहिए इनको, हम लोग को जाना चाहिए थाने पर एफ आई आर दर्ज करने के लिए कि ये देखिए गद्दारी कर रहे हैं, हमारे में कब्जा कर रहे हैं और उल्टा काम कर रहे हैं, बिना सहमति के पुलिया हमारे में लगा रहे हैं और ऊपर से जो है हाथ चला रहे हैं। फिर इसके बाद मारपीट कर रहे हैं, मर्डर करने की धमकी ये दे रहे हैं कि काट के गाड़ देंगे और तुमको ऊपर भेज देंगे, और ऊपर से जाकर के एफ I R ये कर रहे हैं। करना चाहिए हम लोग को, बट ये करें, इन लोगों को हर जगह बक्सा गया है, क्योंकि अभी एक सौ सोलह का मुकदमा दर्ज है, चल रहा है, जिस नंबर से, जिस चक में नंबर से, उसी पर इन्होंने रजिस्ट्री चुपके से करवा ली। लेकिन हम लोग को पता चल गया, हस्बैंड बोले कि चलिए हम इसको खारिज नहीं होने देते हैं, इसको रद्द करेंगे। बट हमने कहा कि जैसे हम लोग का जैसे मिल गया, हम लोग जैसे चल रहे हैं, सबका विकास होने दीजिए, सभी लोग आगे बढ़ेंगे, कोई मतलब नहीं है। एजुकेशन का क्या मतलब होता है कि आपस में हम लोग लड़ाई करें। हम उनको अंडरस्टूड करा दिए, लेकिन वो मान गए। लेकिन इन्होंने क्या किए, बार बार हाथ धो करके, एक ये हैं और एक बड़े पा हैं, दोनों लोग हाथ धो करके मेरे हस्बैंड के पीछे पड़े हुए हैं। अब देख रहे हैं बिना सहमति का हमारे ज़मीन में बगल में क्या किए हैं, पुलिया डाल दिए हैं। अब हम लोग लड़ाई लेंगे। अब यही नहीं, जो एक सौ सोलह का मुकदमा दर्ज है, एक एक करके एक एक करके पार्ट वीडियो आती रहेगी, हर चीज़ अपडेट मैं देती रहूँगी। ये अपडेट मैं किसको दे रही हूँ, क्यों दे रही हूँ, क्योंकि सोशल मीडिया में हमें इसे क्या करना है, वायरल करना है। देखिए बहुत जल्दी वायरल हो जाएगा। जिनको बुरा लग रहा है कि मैं वीडियो क्यों बना रही हूँ, ये चीज़ गलत है, तो वो अपने घर के बहू बेटियों को जो है अपने पर्दा के अंदर रख सकते हैं। एक बार देखें कि उनके ऊपर कोई अकेला है, खड़े हैं, उनके ऊपर कोई थप्पड़ चला रहा है, कोई लड़ाई कर रहा है और अकेले हैं बिल्कुल, तो उनकी वाइफ आवाज़ नहीं उठाती है, तो वो तो गाली फक्कड़ बहुत लोग देने लगेंगी। बट मैं यहाँ पर किसी को अपशब्द नहीं बोल रही हूँ। अगर अपशब्द बोल रही हूँ तो उसके लिए मैं सॉरी आप लोग से, प्लीज़ पर्डन टू मी, मैं आपसे क्षमा चाहती हूँ। बस यहाँ पर हक के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर लोगों को लगे कि हम महिला हैं, महिला होकर के क्यों बोलें, बंटवारा हम करवा दें, तो ये गलत सोच है आप लोग की। महिला और पुरुष में कोई अंतर नहीं होता है, ठीक है। और बात रही यहाँ पर ये जो हैं दिख रहे हैं, बड़े पा दिख रहे हैं, थाने में कल रिपोर्ट में क्या किए थे कि मार पीट के लिए मेरे हस्बैंड पे उल्टा दिखा रहे हैं कि ये गुंडागर्दी कर रहा है, मारने पीटने के, मेरे परिवार को कत्ल करने के लिए कह रहा है। जो चीज़ ये कह रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, वो चीज़ उसको पलट करके मेरे हस्बैंड पे रिपोर्ट में वहाँ दर्ज किए कि इस मेरे मतलब सोच रहे थे कि इसको थाने में हम पिटवा दें, ठीक। तो ये अप्रोचिंग से नहीं थाने पे गए होते तो ये ज़रूर अवश्य वहाँ पर पिटवाते। तो ठीक है, कोई बात नहीं है, जितनी आपकी जो है अप्रोचिंग है पूरा लगा लीजिए आप लोग। अब हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं क्योंकि बहुत झुक लिए, ठीक है। गलत गलत चीज़ पे बेमतलब का रिवेंज लेना, मतलब किसी से झुक करके रहना उचित नहीं है। बहुत रह लिए क्योंकि बहुत लोगों का साथ हम तो नहीं है, लेकिन मेरे हस्बैंड हैं, मम्मी पापा हैं, लोग बताते हैं कि इन लोगों के साथ बहुत रहे हैं, मतलब मिलजुल करके, बट ये लोग गद्दारी कर रहे हैं। कैसे? अब यहाँ पे देख लीजिए कि इनके बारे में वीडियो बन रही है, वीडियो चढ़ रही है, कुछ लोग की आवाज़ आ रही है कि नहीं, जैसे ये चीज़ गलत है, वही चीज़ हम लोग के साथ भी कोई आवाज़ उठाता कि पुलिया जो है रोड बीच में है। देखिए यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ आपको, ये यहाँ से पीच रोड गया है, मिट्टी पड़ी है, खोदा गया है, इसलिए मिट्टी मिट्टी हुआ है, पीच रोड है। तो अब यहाँ पे दो पार्ट हम कर रहे हैं, तो यहाँ के हकदार यहाँ पर जिसका मोनोब्लॉक है वो है, और इधर की मेरा चक है तो हम इसके हकदार हैं। जब यहाँ पर पुलिया हम डालेंगे तो जिसका चक है उससे तो उसका पहले यहाँ पर पूछेंगे, राय लेंगे, अगर वो एक्सेप्ट करेंगे तभी तो इस पर हम नया काम करेंगे, पुलिया लगाएंगे। अगर हम वो नहीं एक्सेप्ट कर रहा है तो ये विवादित चीज़ हो जाएगा। पुलिस को ला करके दबाव में दे करके आप काम करवाओगे तो यहाँ पर कतई नहीं है। वो थाने पर आपके भी लोग सुनेंगे, हमारे भी सुनेंगे, अब लेकिन वहाँ यहाँ पर मौके पे आकर के उचित अनुचित उनको देखना होगा, ठीक है। बट हम लोग ऊपर तक चलेंगे, लड़ाई लड़ेंगे, कोई सुनवाई नहीं है। क्योंकि ये क्यों, बस क्रोध हम लोग को ये आया है कि अकेले ये हैं, वहाँ पे कई लोग खड़े थे, मतलब चाहे पकड़ करके वो उनको हाथ को दबोच करके उनको मरवा दें या कुछ भी करें, ठीक है। कौन विश्वास है, अंदर से बहुत लोग चल रहे हैं, हम लोग को पता है, बट यहाँ पे नाम एक्सप्रेस नहीं कर रही हूँ। अगली वीडियो में मैं एक्सप्रेस भी कर दूंगी, बात यहाँ पर खोल करके एक्सप्रेस भी कर दूंगी कि कितने लोग हैं, कौन है, क्योंकि कुछ कुछ जैसे गुमसुम आवाज़ें आ रही हैं, हम लोग समझ रहे हैं, हम लोग पागल नहीं हैं, क्योंकि हम लोग के ऊपर जब ऐसा जैसे विवाद आया पुलिये का, तो क्यों नहीं आप लोग सामने आकर के कहें कि जब आपकी पानी की आवश्यकता मुझे नहीं है, यहाँ से इस, इस मोनोब्लॉक से हमें कोई पानी की आवश्यकता नहीं है, हम नहीं लेंगे इनका, तो हमारे यहाँ पुलिया लटकाने की क्या ज़रूरत है। इसके साइड में आपका भी चक है, तो इसे यहाँ से अपने ज़मीन के सामने से ऐसे पुलिया ले जा करके यहाँ से रोड पे राउंड करके आप क्यों नहीं लगा रहे हो, बहुत बड़ा नुकसान तो नहीं हो जाएगा, हाँ? तो हमारे कहने का मतलब है, मकसद है इसी है, इसीलिए मैं वीडियो बना रही हूँ। अधिक से अधिक तीसरा मेंबर भी इसमें फॉलो, जैसे इंटरफेयर किया, चौथा किया, सबको हम एक्सप्रेस करेंगे, मीडिया में वायरल करेंगे। अब रुकने वाले हम लोग नहीं हैं, जैसे उस बार तो रुक भी गए थे, फाइनल हुआ। एक छोटी सी विवाद के लिए लोग इतना बड़ा पहाड़ खड़ा कर दिए, एफ I R कर दिए, थाने पर बुलवा दिए, पुलिस बुलवा दिए दरवाजे पर। जो चीज़ हम लोग को करना चाहिए वो चीज़ आप लोग कर रहे हैं, तो अब कुछ हम लोग करने वाले नहीं है, ठीक। थाना से भी बेटर है कि हम लोग कोर्ट में जा करके कागजात की काम मजबूत करेंगे और जो है वीडियो ऑलरेडी हम लोग बना करके बिल्कुल मीडिया पे वायरल करेंगे, वेबसाइटों पे जा करके अधिक से अधिक वीडियो वायरल हो, ताकि लोगों तक सच्चाई पहुंचेगी तो पता चलेगा कि कौन गलत है, कौन सही है, क्या है। ठीक है? तो पुलिया तो आप चाहे छः महीने लगे, चाहे साल भर लगे, चाहे हम दो दिन में ही, चाहे किसी तरह से वहाँ से वो तो हटना ही है, क्योंकि वो गलत है। कोई भी मीडिया आएगा, कोई भी आएगा, उसे साबित कर ही देगा। अब मीडिया तो छोटे से काम के लिए आएगी नहीं पुलिये के लिए, बट यहाँ पे 116 का मुकदमा दर्ज है, बहुत बड़ा क्रिएटिव मैटर है यहाँ पर। और 116 वाले मुकदमा में भी ये लोग, इन्होंने उसी नंबर में रजिस्ट्री कैसे करवा लिए, जब हम लोग उस पर कोई आपत्ति नहीं किए। हम लोग, हमें लगा कि ये लोग ठीक हैं, मिलजुल के अब रहेंगे, बट ये लोग क्या हैं, शांत इसीलिए पड़े थे क्योंकि उनको काम लेना था, काम हो गया, अब फिर स्टार्ट हो गए हैं। हाथ धो के किसी ये लोग, एक लोग के पीछे पड़ना, कहा गया है कि कोई किसी का कुछ बिगाड़ नहीं सकता जब तक किसी का ऊपर से नहीं बिगड़ेगा, ठीक है। तो आई होप अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना, अगर हक की बात है, यहाँ पे सही बात है, कमेंट करके बताना, जहाँ पर मिस्टेक हो उसके लिए भी कमेंट करना, चाहे विपक्ष पार्टी हो या कोई भी हो, हमारे पक्ष में कोई नहीं है, बस साफ सी बात है, सारे लोग एक पक्ष में हैं, यहाँ पर कोई नहीं है, क्योंकि सभी लोग डर रहे हैं सामने आने में, और जो भी हैं अंदर से उन्हीं लोग की तरफ हैं, क्योंकि ये अकेले हैं तो अकेले का कोई साथ नहीं देता है, आप लोग को ऑलरेडी पता है। बट हमें उम्मीद है कि मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरा सपोर्ट करेंगे अधिक से अधिक। मेरे जो बड़े यूट्यूबर हैं जिसे हम लोग जुड़े हुए हैं और मीडिया वाले हैं, हमारी वीडियो हमारे चैनल से ले जा करके मुझे उम्मीद है कि वो वायरल कर सकते हैं। तो अभी मैं वायरल करने के लिए मैं खुद बोलूँगी, क्योंकि मेरे मेरे काफ़ी चैनल है, मैं वहाँ से भी वीडियो वायरल कर सकती हूँ। तो अब वीडियो वायरल ही होगी क्योंकि अपलोड हो चुकी है। तीसरी वीडियो है मेरी, अगर फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट आप नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को भी देखिए। Thanks for watching, God bless you.